नमस्कार, स्वागत है आप सभी anganwadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि समाज कल्याण विभाग ने एक बहुत ही बड़ा निर्णय लिया है anganwadi केंद्रों को लेकर कि anganwadi केंद्रों में अगर कुछ भी कमियां पाई जाती हैं तो इसका जो शिकायत है कि अब लोग डायरेक्टली विभाग को दे सकेंगे। तो इसके लिए समाज कल्याण विभाग ने हेल्पलाइन नंबर और व्हाट्सएप नंबर जारी करने को कहा है। तो सभी anganbari बहनों अब सावधान हो जाइए कि अगर आपके केंद्रों पर अगर बच्चों की उपस्थिति या पोषाहार वगैरह में कुछ भी कमियां पाई जाती हैं तो आपके पोषक क्षेत्र के जो भी लाभुक हैं वो डायरेक्टली विभाग को सूचित कर पाएंगे। इस विभाग ने anganwadi केंद्रों को संचालन करने के लिए दिशा निर्देश दिए हैं कि कैसे anganwadi केंद्रों के बाहर आपको जो बोर्ड है उस पर डिस्प्ले करना है, क्या-क्या लिखना है, सभी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो आप सभी anganbari बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, वीडियो को आप लोग कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे न्यूज़ में ये खबर आई है कि शिकायत के बाद समाज कल्याण विभाग ने लिया निर्णय। तो काफ़ी सारी शिकायतें पहुँच रही है, अ, समाज कल्याण विभाग को, तो उन्होंने ये निर्णय लिया है कि अब लोग बताएंगे anganwadi केंद्रों की कमियां। तो anganwadi केंद्रों में क्या कमियां हैं ये लोग बताएंगे और उसके 48 घंटे बाद ही इसका निष्पादन भी किया जाएगा। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये पटना से खबर निकल के आ रही है कि राज्य भर में 1,14,000 anganwadi केंद्र स्वीकृत हैं, जिनमें से 6,000 केंद्र अभी संचालित नहीं है। शेष सभी केंद्र चल रहे हैं, लेकिन समाज कल्याण विभाग को यह शिकायतें मिली है कि केंद्रों पर योजनाओं का लाभ नियमित नहीं मिलता है। तो विभाग को ये शिकायतें मिल रही हैं कि जो केंद्रों पर जो भी योजनाएं हैं उसका लाभ नहीं दिया जाता है और बच्चे भी केंद्र पर कम आते हैं। इसके बाद विभाग ने यह निर्णय लिया है कि केंद्रों पर जो भी कमियां हैं उसके उजागर के लिए लाभुकों के साथ जिलों में आम लोगों को जोड़ा जाना होगा, ताकि केंद्र की कमियों की जानकारी विभाग को सीधे मिल सके। शिकायत मिलने के 48 घंटे में इसका निष्पादन होगा। देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि किस anganwadi केंद्र पर कितने बच्चे आ रहे हैं और किन योजनाओं का लाभ किन केंद्रों से दिया जा रहा है या नहीं दिया जा रहा है। इसके लिए जो है कि विभाग की तरफ से हेल्पलाइन नंबर जारी किया जाएगा। देख सकते हैं कि जनवरी से विभाग जारी करेगा व्हाट्सएप नंबर। विभाग ने जनवरी से व्हाट्सएप व हेल्पलाइन नंबर शुरू करने का निर्णय लिया है। इस संबंध में विभागीय स्वीकृति मिल गया है और IT विभाग की मदद से इस काम को जल्द ही पूरा किया जाएगा। इस नंबर को विज्ञापन के माध्यम से लोगों तक पहुंचाया जाएगा। नई व्यवस्था के बाद केंद्रों पर कमियां दिखने के बाद लोग फोटो सहित शिकायत को अपलोड कर सकेंगे। साथ ही हेल्पलाइन नंबर पर सभी तरह की पूरी जानकारी दी जाएगी। देख सकते हैं कि यह जनवरी से लागू हो जाएगा। जो भी व्हाट्सएप नंबर और हेल्पलाइन नंबर है कि अगर anganwadi केंद्रों में कोई भी कमियां पाई जाती हैं तो फोटो के साथ आपके anganwadi केंद्रों की जो कमियां हैं उसको अपलोड जो लाभुक हैं वो कर पाएंगे। और इस हेल्पलाइन नंबर और व्हाट्सएप नंबर को विज्ञापन के जरिए दिखाया जाएगा और आप सभी anganbari बहनों को भी बताना होगा, आपके क्षेत्र के जो भी लोग हैं उनको। यहाँ पे देख सकते हैं जिस सेंटर पर 40 बच्चे नहीं होंगे उसकी होगी जांच। तो अगर आपके anganwadi केंद्र पर 40 बच्चे नहीं मिलते हैं तो उसकी जांच होगी। विभाग के मुताबिक हर anganwadi केंद्र पर कम से कम 40 बच्चों की बच्चों को रहना है। ऐसे में कई केंद्रों को लेकर यह शिकायत मिली है कि यहाँ बच्चों की संख्या कम है, इसके बाद भी उस सेंटर पर और कागज़ पर काम किया जा रहा है। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि anganwadi केंद्रों के बाहर क्या डिस्प्ले करना है। ये विभाग के द्वारा निर्देश दिए गए हैं, जैसे कि सरकारी या निजी भवनों में चल रहे anganwadi केंद्रों के बाहर सेंटर कोड, सेविका सहायिका का नाम, मोबाइल नंबर और अधिकारियों का नंबर डिस्प्ले करना है ताकि लोग अपनी जानकारी अधिकारी से भी ले सकें। तो आपके केंद्र के बाहर जो बोर्ड लगेगा, सेंटर कोड, नाम, सेविक सेविका सहायिका का नाम, मोबाइल नंबर और अधिकारियों का नंबर भी डिस्प्ले करना है ताकि जो भी लाभुक हैं वो अगर किसी भी चीज़ की जानकारी लेना हो तो वो सीधे अधिकारियों से भी ले सकते हैं। दूसरा है, निजी भवनों में चलने वाले केंद्रों के बाहर बोर्ड लगाना है जिस पर anganwadi केंद्र के बारे में सभी जानकारियाँ रहे। तीसरा है, अधिकारी स्थल निरीक्षण करने के बाद हर दिन रिपोर्ट को वेबसाइट पर अपलोड करें। चौथा है, anganwadi केंद्रों के बच्चों के मुताबिक कलर करें ताकि बच्चे कलर देखकर खुश रहें। पांचवा है, हेल्पलाइन नंबर व व्हाट्सएप नंबर को लोगों को दें। सभी लाभुकों के पास यह नंबर होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हेल्पलाइन नंबर है वो सभी लाभुकों को देना है ताकि सभी लाभुक इसके इस नंबर पे जो भी anganwadi केंद्र में कमियां पाई जाती हैं उसकी शिकायत वो विभाग को दे सकें। और छः नंबर पे दिया गया है कि लाभुक योजना का लाभ लें तो इस संबंध में उनके नंबर पे मैसेज भेजें। तो जिस भी योजना का लाभ ले रहे हैं तो उस संबंध में उनको ये मैसेज भेजा जाएगा कि आपको किस योजना से क्या लाभ मिल रहा है। तो यहाँ पे अब आप लोग देख पाएंगे कि समाज कल्याण विभाग ने निर्णय ले लिया है कि जनवरी से व्हाट्सएप नंबर और हेल्पलाइन नंबर जारी हो जाएगा, जिसके तहत जो भी लाभुक हैं anganwadi केंद्रों पर क्या मिल रहा है, कितने बच्चे आ रहे हैं, इसकी शिकायत अब सीधे विभाग को दे पाएंगे।
उम्मीद है आप सभी को आज के इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानकारी मिल गया होगा। वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस वीडियो को अन्य anganbari बहनों के साथ शेयर जरूर करें।